हेलो साथियों, आप कैसे हैं? आशा करते हैं आप अच्छे हों, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेकर आए हैं, masoor ki dal, उसके साथ में अरबी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। masoor ki dal बनाने के लिए दोस्तों हमने लमसम एक कटोरी दाल ली है और इसको हमने साफ करके अच्छे पानी से धुल लिया है और एक कुकर में इसको हमने रख दिया है, क्योंकि हम इसे कुकर में पकाएंगे। दोस्तों, अरबी के छः सात पीस हमने मीडियम साइज़ के लिए हैं और इनको साफ काट के साफ पानी से धुल करके रख लिया है। इसके बनाने के लिए हमने दो मीडियम प्याज, लहसुन बारीक काट लिया है, धनिया भी काट ली, हरा मिर्च, टमाटर हमने दो लिए हैं वो काट लिए हैं, लहसुन, अदरक का पेस्ट भी बना लिया है हमने। इसके लिए हमने कढ़ी पत्ता लिए हैं, थोड़ा सा जीरा लिया है, थोड़ा सा अजवाइन लिया है, थोड़ी सी हींग ली है एवं तेज पत्ता लिया है। गैस दोस्तों ऑन करेंगे, इस पर हम कुकर रखेंगे। कुकर में दोस्तों हम इसे बनाएंगे। कुकर में जल्दी बन जाएगी, फटाफट मुझे बनाना है। आप चाहें तो भगोने में या कढ़ाई में या किसी भी उसमें बना सकते हैं बर्तन में। दोस्तों इसमें हम मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल डाल देंगे। तेल दोस्तों गर्म हो गया है। अब इसमें हम जो हमने जीरा, हींग, अजवाइन ली थी उसको इसमें हम डाल देंगे। कढ़ी पत्ता बाद में डालेंगे क्योंकि ये तेल में जल जाएगा। दो दालचीनी के टुकड़े छोटे लिए थे वो भी हमने इसमें डाल दिए हैं। जीरा पक गया है। अब इसमें हम कटा हुआ प्याज डाल देंगे, लहसुन जो लिया था वो डाल देंगे, अदरक कूट ली थी उसको डाल देंगे और इसे हम पकाएंगे। हरा मिर्च भी दोस्तों हमने काटा था, हरा मिर्च भी इसमें डाल लेंगे। हरा मिर्च सेहत के लिए ठीक होता है, लाल मिर्च वैसे कम खाना चाहिए। प्याज दोस्तों पक गया है थोड़ा सा। अब इसमें हम कटा हुआ टमाटर डालेंगे। कढ़ी पत्ता जो लिया था वो भी डाल देंगे। थोड़ा सा कढ़ी पत्ता पकाएंगे, उसके बाद इसमें टमाटर डालेंगे। कढ़ी पत्ता पक गया है, अब इसमें टमाटर डाल देंगे। टमाटर को हम दोस्तों पकाएंगे। टमाटर को अच्छे से गला लेंगे। आप चाहें तो टमाटर का पेस्ट भी बनाकर इसमें डाल सकते हैं। इसमें टमाटर गलाने के लिए दोस्तों हम स्वादानुसार नमक डाल देंगे ताकि टमाटर आसानी से जो है पक जाए। थोड़ा सा इसको और पकाएंगे।
ये देखिए तेल छोड़ दिया इसने मसाले ने।
बस वहाँ दिखा बस वहाँ मिला की ज़रूरत नहीं।
अब इसमें हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे,
हाँ दिखा के पलट दो।
आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे,
में हम बताएँगे ना कि ये धनिया हम
आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे,
हाँ बस पलट दो।
आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे,
क्या क्या डाल चुके हो तुम्हें कुछ पता हो? कश्मीरी लाल मिर्च डालो। हाँ वहाँ दिखा करके बस पलट दो।
आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे
यहाँ तो खाली मिलाना है ना तुम्हें ऐसे ही
और अब इसे अच्छे से पकाएँगे। जब मसाले से खुशबू आने लगेगी तब दोस्तों जो हमने अरबी काट करके रखी है वो इसमें डालेंगे। थोड़ा सा पानी डाल लेंगे दोस्तों ताकि ये नीचे लगे ना और टमाटर अच्छे से गल जाए। अगर आप टमाटर मिक्सी में पीस कर डालेंगे तो पानी डालने की आवश्यकता नहीं होगी।
ये ले।
मसाला पक गया है दोस्तों, अब इसमें ये अरबी हमने काट के रखी थी ये डाल देंगे और उनको थोड़ा सा भूनेंगे मसाले के साथ,
दाल का कलर कितना अच्छा लग रहा है इनकी दाल का कैसा
अच्छे से इसे भून लेंगे,
हल्दी उसमें ठीक से डाली नहीं। अब वो डाल दो दाल। दाल भी भूननी। धनिया भून रही दाल भी।
क्योंकि भूनने के बाद ही बहुत अच्छा मसाले से खुशबू आ जाती है। अब इसमें हम जो मसूर की दाल हमने धो धुल करके रखी थी दोस्तों, ये बगैर छिक्कल वाली है मसूर की दाल, ये इस्तेमाल करेंगे। इसको भी इसके साथ में भून लेंगे और इसको अच्छे से भूनेंगे। इसमें से सौंधापन, सौंधेपन की खुशबू आने लगती है दोस्तों दाल से। मसूर के दाल से जब इसको हम भून लेंगे इसके साथ तो बहुत अच्छी खुशबू आती है, दाल बहुत स्वादिष्ट हो जाती है। तो इसको मसाले से चलाते रहेंगे, इस तरह से भून लेंगे इसको ताकि नीचे मसाला लगे ना। थोड़ा सा दो मिनट के लिए ढक्कन इसका बंद कर देंगे। दो मिनट हो गए हैं दोस्तों, ज़्यादा देर ढक के रखेंगे तो नीचे लगने की संभावना है, इसलिए इसको जो है चलाते रहेंगे। दो मिनट ही ढकेंगे और फिर चलाएँगे, अच्छे से भून लेंगे इसको हम मसाले में। तब हम इसमें दोस्तों पानी डालेंगे। करीब तीन चार मिनट तक जो है हम इसको भूनेंगे। अब लगभग ये भुन गई है। अब इसमें दोस्तों पानी डालेंगे। हम इसमें करीब डेढ़ गिलास पानी डालेंगे। एक गिलास पानी डालना है इसमें, आधा गिलास पानी इसमें और डालेंगे। पानी आप दोस्तों अपनी आवश्यकता अनुसार डालें, जितने पानी की आवश्यकता हो। आप दाल गाढ़ी रखना चाहते हैं या पतली रखना चाहते हैं, उस हिसाब से पानी डालें अपनी आवश्यकता अनुसार।
थोड़ा सा दोस्तों धनिया हमने काट के रखा था, वो इसमें डाल देंगे और इस कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। दोस्तों इसमें हम दो सीटी लगने देंगे। दो सीटी में दाल बढ़िया पक जाती है और अरबी भी पक जाती है। आप अरबी या घुइयाँ दोनों बोल सकते हैं, कहीं कहीं इनको अरबी बोलते हैं, कहीं कहीं घुइयाँ बोलते हैं। दोस्तों कुकर में दो सीटी लग गई हैं। अब हम इसको जो है बंद कर देंगे गैस इसकी, कुकर ठंडा होने देंगे। देखिए दोस्तों कुकर ठंडा हो गया है, इसकी सीटी निकाल के खोल के देखेंगे दाल की पोजीशन क्या है। दोस्तों दाल से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत बढ़िया दाल बनी है। देखिए न गली है न खड़ी है, बहुत बढ़िया। अरबी भी पक गई है, दाल बहुत ही टेस्टी बनी है। अब इसमें थोड़ा सा दोस्तों हम छौंक मारेंगे, हल्का सा इसमें तड़का लगाएंगे हम। लाल मिर्च एक लेंगे, उसके दो टुकड़े कर लेंगे, थोड़ा सा जीरा लेंगे और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च भी हम लेंगे इसमें। ये देखिए इस तरीके से इसमें तड़का दाल में मार देंगे, बहुत अच्छी खुशबू आ जाएगी। आप चाहें तो लहसुन भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, लहसुन से भी तड़का, तड़का लगा सकते हैं, हींग भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो उससे इसमें तड़का मारें। देखिए दोस्तों दाल बनकर तैयार हो गई। इसको थोड़ा सा जो है हरी धनिया से गार्निश करेंगे। साथियों अगर ये बनाने का तरीका मेरा अच्छा लगा हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एवं कमेंट करें तथा पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद साथियों।